असलाम वालेकुम नाजरीन आपका इस्तिकबाल करती हूँ अपने चैनल मुक्तलिफ जायखे में नाजरीन आज हम पनीर की बहुत लजी सीडिश बना रहे हैं और इसका नाम है पनीर बटर मसाला आईए देखते हैं पनीर बटर मसाला बनाने के लिए हमें किन चीजों की ज़रत लगेगी इसमें हमने 500 ग्राम पनीर लिया है और इस तरह से छोटे पीसेज में कट कर लिया है पीसेज आपके उपर डिपेंड करता है आप चाहें तो थोड़े बड़े पीसेज भी कट कर सकते हैं यह देखें आप थोड़े मीडियम साइज के पीसेज हमने कट किये हैं और यह मलाई पनीर है इतना फ्रेश पनीर है और इसमें हम ले रहे हैं, फमांच मीडियम साइब कर लिए ग्रेवी की लिए अगर आपको ग्रेवी थोड़ी जादा रखनी है, तो आप छे टमाटर भी कर सकते हैं और 3 हरी मिर्च ली है, इसमें 2 तेज पत्ता लिये हैं, मीडियम साइज के उतको बीछो दो तुकडे कर लिये हैं, नही चारनी पीस कर लिये हैं, आर दो इंच दाचिनी ली है, इस तरह से पीस कर लिये हैं, चार सपेद इलाइची ली है और इसमें एक टेबल स्पून लिया है हमने अत्रकलसन का पेस्ट एक टेबल स्पून जाएगा इसमें कसूरी मेथी इसको ड्राय रोस्ट कर लिया है बारा से पंद्रा काजू काजू आप बीस से पचीज भी कर सकते हैं यह हम थोड़े कम डाल र अमुल बटर और फ्रेश क्रीम थोड़ी चीज में जाएगी एक पैन में दो टेबल स्पून ओइल हमने करने के लिए रखा हुआ है अब हमने क्या करना है इसमें बटर डाल देना है और बटर डालने के बाद हमने टमाटर और हरी में चौप जो दीगर मसाले हैं उनको हमने थुड़ी सी देर पकाना है तो टमाटर जो है इसको हमने क्या करना है सिर्फ चार तुकुडे कर लेना है इस थाना से और मिर्च के भाप चाहें तो इस तरह से तुकुडे कर ले यह बहुत ही लगी सी रचीपी होती है इसको जरूर ठ्राइ कीजेगा, पनीर अक्सर घरों में बचों को बड़ों को सबको पसंद आता है, तो इस तरह से ही हम सारे पीसे इसके कट कर लेंगे, ओल भी हमारा तकरीबन गर्म होने आ गया है, ओल हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसमें थोड़ा सा बटर डाल देंग तकरीबन हम एक टेबल स्कून जितना बटर डाल देंगे, ओल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, दो टेबल स्कून तकरीबन हमने इसमें ओल लिया है, और अब इसमें हम जालेंगे, यह हमारे तेज पत्ता रखा हुआ है, यह दो तेज पत्ता चला गया, चार सपै दिल प्रूटे जब लाइची कर सकते ही सपेज़ी लाइची थोड़ी काफी बड़ी इसलिए हम इसमें जाड डाल रहे है और यह भी चली तो अब कि इसको हमने थोड़ा सा ऐसलेम होड़ी की मीडियम करें ठोड़ा सा इस ख्लेवर आने तर थोड़ा चलाएंगे यह हो गया अब इसमें शामिल कर देंगे डमाटर जो हमने कट किये हुए हैं और हरी मिल्ची भी जिसको हमने करांसे पीसल में कर दिया रहा है अब नमक आप अपने पेस्ट के हिसाब से डालें यह हमने वन टीस्पून डाला है इसके साथ डाल देंगे हम एक टेबल स्पून अधर गलसं का पेस्ट और इसको अच्छे से एक दो मिनट के लिए फ्राइ होने देंगे अधर गलसं का पेस्ट भी इसमें शामिल कर दिया लाल मिल्च पाउडर लाल मिल्च पाउडर भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें साथ साथ चला जाएगा धनिया पाउडर एक टेबल स्पून जो काजू रखे हुए हैं ये काजू हमने भिगा के रखे हुए हैं आप भिगा के ही इसको कम से कम 10-15 मिनिट के लिए भिगा दें और उसके बाद इसको इस तरह से में डाल दें साथ जो मेथी रखे हुए है इसको भी हमने राय रोस्ट किया हुआ है इसको भी हमने इस तरह से ग्रश करके हाथ से इसमें डाल देना है अद्रक लस्टन अगर आपके पास पिसा हुआ नहीं है तो आप इसमें दो इंच अद्रक और 20-25 मिडियम साइज की कली लस्टन आप ऐसे ही साबुट इसमें डाल चकते हैं और डाल के इसको पका लें हमारे पास पिसा हुआ था तो इसलिए हमने पिसा हुआ डाल यानी दो अगर आपके पास पिसा हुआ नहीं है तो आप इसमें साबुट भी डाल सकते हैं क्योंकि इसको हमने पीसना है अभी हमको इसको क्या करना है इसको हम एकदम स्लो करके पांच मिनट के लिए इसको कवर करके पका लेंगे इतना कि यह चिलका जो है थोड़ा सॉफ्ट हो दूसरी बार यह है कि पनीर जो है अगर आप चाहें तो इसको हल्का सा नॉन स्टिक पैन में एक टीबल स्पून ऑइल डाल के और रोस्ट कर सकते हैं लेकिन हमें पनीर ऐसे ही बहुत पसंद है और इस तहां से ही पनीर खाना पसंद है तो इसको हम फ्राइड नहीं कर रहे ह ऐसे ही इसमें ग्रेवी में डालेंगे अगर आप दोनों तरह option है चाहें तो ऐसे डालें और चाहें तो आप थोड़ा सा फ्राइ करके डालें लेकिन फ्राइ करते टाइम यह दिहान रखें कि बहुत जादा डाप कलर नहीं आना चाहिए अलका सा गोल्डनीश कलर इसमें आ ज दालना है पांच से छे मिनाट पांच मिनट हो चुके हैं आए देख लेते हैं इसको हाँ अभी थोड़ा सा और बाकी है क्योंकि टमाटर थोड़े से कड़क थे देखें इस तरह से जिस तरह से यह चिलका इसका इस पे से सौफ्ट हुआ है हट गया है इस तरह से ही हमने सार मिनट भी हो जाएं तो मसला नहीं है यह थोड़े सौफ्ट होना चाहिए चिलका जो है अच्छे से इस पे से पील हुआ हुआ है दिखना चाहिए यानि अभी हम इसे तीन-चार मिनट के लिए और एसे ही छोड़ देंगे कवर करके और उसके बाद इसको ठंडा करेंगे अब यह देखिए अच्छे से डन हो गया है किस तरह से सब सॉफ्ट हो गया है अब कर देंगे और इसे अच्छे से कूल डाउन कर लेंगे बहुत अच्छे से ठंडा करके और इसको एकदम बहुत फाइन सा पेस्ट बनाना है अब एक बात का और ध्यान रखना है अगर पेस और हयह पेट रहता है तो अभर टब्सका टंडा कर लेंगे और विल्दा करने के बाद फ़ाइन सा पेस्ट बना लेते हैं और फिर आगे चलते हैं अपनी पेस्ट बणा लिब दे तार regardez तो तो हाफ टीस्पून इसमें नमक और शामिल किया है अब इसके ग्रेवी को हमने क्या करना है पैन को हमने वापस गरम करने के लिए रख दिया है जो बटर है उसको हम एकदम स्लो फ्लेम पे सारे बटर को इसमें डाल देंगे बटर कभी भी फास्ट फ्लेम पे नहीं डालें क्यूंकि एकदम ये बटर मेल्ट होते होते जलने लगता है तो एकदम स्लो फ्लेम पे बटर आप डालें बटर हो गया अब ये जो क्रेवी है इसको हम नेज में डाल देना है क्रेवी बहुत ही फाइन सा पेस्ट हमने पनाया है बिल्कुल चाननी की दरुवत नहीं लगी क्यूंकि सब चीज बहुत अच्छे से गल गरी थी काजू भी और टमाटर थे वो भी आपने देखा कि कितन और इसको स्लो स्लो पे ही मीडियम फ्लेम पे कभी स्लो कभी मीडियम ऐसे करके इसको ग्रेवी को हमने बूनना है मतला इतना बूनना है कि इसमें जो बटर है वो थोड़ा सा उपर दिखने लगे जिस तरह से हम नॉमली बाकी रैसिपीस बनाते हैं और उसमें जो मसाला बू अब इसको हम थोड़ा सा मीडियम करके भून लेंगे और दूसरी बात और बतानी थी नाजरीन मुझे मेथी हमने इसमें अच्छा और अच्छा फ्लेवर डालने के लिए मेथी हमने साथ में डाल दी थी आप चाहें तो मेथी अगर ऐसा होता है कभी कोई रैसिपी में इनसान बूल जाता है तो मेथी ये टाइम पे भी लिख डाल को से लुक्ते हैं जलने लगेगी तो देखें थोड़ा थोड़ा इसमें रौनक भी आना शुरू हो गई है मिर्चाप इस वक्त चक सकते हैं लाल मिर्च का इस्तेमाल करें लाल मिर्चाप इसमें डाल चकते हैं यानि कश्मीरी रेड चिली पाउडर तो उसे कलर भी अच्छा आएगा और टेस् उपर आने शुरू हो गया है क्योंकि बहुत ज्यादा उइल तो उन्हें यूज किया नहीं है बटेर यूज किया है तो बहुत ज्यादा तो इसमें आएगा भी नहीं क्यूंके काफी वैसे ही काफी रिच चाहिए अब इसमें हम शामिल कर देंगे गरम मसाला गरम मसाला भी आप थोड़ा सा समाल के ही डालें क्यूंकि इसमें इलाइची यो दारचीनी मगेरा सब पहले ही मौजूद है और तेज़ पत्ता भी क्यूंकि वो सब चीजस में साथ में ही पीस लेना है इसे अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स ग्रेवी का फ्लेवर बहुत अच्छा होता है क्यूंकि सब चीजे एक साथ जब पिस्ती है तो उसमें इलाइची का फ्लेवर तेज़ पत्ते का दारचीनी का वो सब का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और मेथी तो बहुत बहुत अच्छा फ्लेवर देती है और चीज को तो इसको रोस्ट करके ही डालें, दिहान रखें, मैं बार-बार आपको बता रहे हूं, कि ड्राय रोस्ट करना है, और बनीर को भी आपको, अगर चाहिए तो हल्का सा फ्राइ कर लें, यानि डीप फ्राइ नहीं करना है, बिल्कुत सौते करना है, यह आ गया, शामिल हो गया, इसमें सब पनीर, अब इसे बहुत आइस्ता से हमने इसको हिलाना है, अगर आपको ग्रेवी थोड़ी पतली रखना है, तो आप इसमें थोड़ा सा पीस्ते टाइम पानी मिला सकते हैं, वरना यह काफी है, थिकनेस इसकी काफी है, एक मिनट के लिए इसको हम वापस से कवर कर देंगे, और बाद में शामिल करेंगे इसमें क्रीम, थोड़ी सी फ्लेम मीडियम कर देंगे, ताके पनीर के अंदर भी इसका अच्छा सा फ्लेवर आजाए, ग्रेवी का, एक मिनट हो चुका है, अब इसमें शामिल करनी है, हमें क्रीम, क्रीम हमने तीन टिबल स्पून ली है, यह अमुल की फ्रेश क्रीम है, अगर आपके पास अमुल फ्रेश क्रीम नहीं है, तो आप इसमें, जो घर की मलाई होती है, उसको अच्छे से ग्राइंड कर लें, और वही शामिल किया जा सकता है, वही जायका देगा, बस इसको आइस्ता से मिक्स कर दें, अभी हमने प्लेम बंद नहीं किया है, क्योंकि इसको बस हमने मिक्स करना है, अभी हो गया अच्छे से, मिक्स, अब हम प्लेम कर देंगे बंद, और इसके बाद इसका एक पाइनल टच है, वह आपको दिखाते हैं, इसको डिश आउट करके, पनीर पटन मसाला हमारा रेडी हो चुका है, इसको हमने इडिश में भी आउट कर लिया है, अब हमने क्या करना है, इसका लास जो फिनिशिंग टच है, वह इसमें हमने एक पैन में दो टेबल स्पून ओईल ले लिया है, और ओईल भी हमेरा हमारा तकरीबन गर्म हो चुका है, और इसमें हम दाल देंगे, हाफ टी स्पून से भी कम लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, इसको हलका सब स्लो फ्लेम पे ही, इसको हम गर्म करेंगे, मिर्च तेज नहीं होना चाहिए, और इसके उपर हम इसको पोर कर देंगे, यह हमारा हो गया, तो लीजे नाजबीन, यह पनीर बटर मसाला रेडी है, अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई है, तो आप इसको जबूर लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें, नेक्स रेसिपी के साथ सीमा शिक आपकी खिदमत में फिर हाजिर होगी, अ आपकीष।